नमुस्कार आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूँ अभिसेख मिस्रा बिहार में विदान सभा का सितकालीन सत्र चल रहा है और इस सितकालीन सत्र के दौरान बिहार के मुख मंत्री नितीज कुमार का गुसा एक बार फिर देखने को मिला है इस बार मुख मंत्री नितीज कुमार का पारा भारतिय जन्ता पार्टी पर हाई था नितीज कुमार की नाराजगी या नितीज कुमार का पारा किस तरफ से साथ में आस्मान पर पहुं जाता है ये सदन में इस से पहले एक दो बार देखा जा चुका है एक बार तेयसमी यादों पर बेहत नाराज हुए थे और एक बार जब इंडिये के साथ थे तथकालीन विधान सबाधिक गिन पर नाराज हुए थे तो मुख मंत्री नितीज कुमार की नाराजगी पहले भी देखी जा रही है और आज एक बार फिर नितीज कुमार का पारा साथ में आस्मान पर था पारा हाई था नितीज कुमार की नाराजगी एक बार फिर आज सदन में देखने को मिली है दरसल मामला जहरीली सराब से मोत का है छपरा से जहरीली सराब से मोत के मामले सामने आए हैं साथ लोगों की मोत छपरा में जहरीली सराब से हुई है जो जानकारी मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से सामने आ रही है और इसको लेकर सदन में हंगामा हुआ है इस मुद्दे को विपक्षने सदन में उठाया है और मुख मंत्री नितीज कुमार भारतिय जन्ता पाटी पर नाराज हो गए हैं विधान सभा के भीतर और बाहर भारतिय जन्ता पाटी ने छपरा में जहरली सराप से मौत के मामले को उठाया है और उसके बाद हंगावा मचाया है और फिर मुख मंत्री नितीज कुमार अपना आपाख हो बैठे नितीज कुमार बेहत नाराज हो गए और बीजेपी के सदस्यों को उन्होंने जमकर सुनाई खड़ी खोटी सुनाई है उन्होंने कहा कि सराप बंदी सदर में अपनी सीट से खड़े होकर मुख मंत्री नितीज कुमार ने कहा कि सराप बंदी के पक्ष में थे अब क्या हो गया सब को भगाओ यहां से बिल्कुल बर्दास्त नहीं किया जाएगा सराभी हो गया है तुम लोग सब को हटवाईए यहां से तो नितीज कुमार इतने नाराज थे इसका अंदाजा आप लगा लीजिये कितने नाराज थे साब तोर पर कह रहे हैं अपनी सदर में कह रहे हैं नाराज हुए बीजेपी ने सदस्तों का आरोप था कि बिहार में लगातार सराप से लोगों की मौत हो रही है बाउदू इसके मुखमंत्री ने चुप्पी साध रखी है इसी वीच सदन में CM बैठे हुए थे और वो अपना आपा खो बैठे गुश्य में नजर आए और जेपी को आज बहुत गुश्य में जवाब दिया है मुखमंत्री नितीश कुमार ने